प्रमे तीन कथन किसी वृत के केंदर से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को सम्धिवाजित करता है ज्यात है एक वृत जिसका केंदर O है तथा AB उसकी एक जीवा है तथा OM लंब है AB से सिद्ध करना है रेखाखांड AM बराबर रेखाखांड MB हमें सिद्ध करना है रचना O को A और B से मिलाईए उपत्ति त्रिभूज O M A तथा त्रिभूज O B M में सबसे पहले हम देखते हैं हमारे पास त्रिज्जा O A और त्रिज्जा O B ये बराबर है क्योंकि हम जानते हैं कि एक ही वृत की त्रिज्जाएं क्योंकि ये दोनों जो है एक ही वृत की त्रिज्जाएं हैं जो कि आपस में सदेव बराबर होती है एकी विरित की दो त्रिज्जाएं इसी तरह से हम देखते हैं कि OM दोनों त्रिभुज में OM बराबर OM लिखे क्योंकि ये दोनों त्रिभुज में उभेनिष्ट भुजा है उभेनिष्ट भुजा है ये उसी तरह से यहां पर हम देखते हैं कि दोनों त्रिभुज में त्रिभुज O कोण OMA बराबर कोण OM B ये जो है यहां पर ये जो दोनों कोण है कोण OMA बराबर कोण OM B ये सम कोण है ये दोनों त्रिभुज में ये सम कोण है सम कोण है तो त्रिभुज OMA सरवांग सम है त्रिभुज OM B से यहां पर हमने सम कोण कर्ण भुजा सरवांग समता से सम कोण कर्ण भुजा सरवांग समता से दोनों त्रिभुज को सरवांग सम सिद्ध किया है अतहा AM बराबर है MB से यहां पर हमने सरवांग समत्रिभुज के संगत भाग बताया है सरवांग समत्रिभुज के संगत भाग यह दोनों AM बराबर BM सरवांग समत्रिभुज के संगत भाग है तो इस तरह से हमने यहां पर सिद्ध किया कि AM बराबर MB जो की सरवांग समत्रिभुज के संगत भाग है यह इस प्रमे में हमें सिद्ध करना था इस प्रमे का विलोम क्या है क्या वृत के केंदर से एक जीवा को समधिवाजित करने के लिए खीची गई रेखा जीवा पर लंब होती है क्या है